राजसबा की चार सदस्यों का कारेकाल खत्म होने पर विदाई भाषन के वक्त परधान मंत्री हुए भावुक कहा सदस्यों ने सिर्फ अपने दल की ही नहीं बलकी देश और सदन का भी रखा है खयाल राजसबा में नेता प्रतिपक्ष गुलाम नभी आजाद के कारेकाल का आज अंतिम दिन परधान मंत्री नेरियंदर मोदी ने कहा न्यूंतम समर्थन मूलिय और क्रिशी उपज विप्रन समीति की मंडियां रहेंगी जारी नए क्रिशी कानूनों से देश के छोटे और बहुत छोटे किसानों का हुगा विकास परधान मंत्री मोदी और अफगानिस्तान के राष्टपती अश्रफ गने के बीच हुई वर्च्वल बैठक शेहतूत डैम को लेकर दोनों देशों के बीच हुआ समझोता भारत ने अफगानिस्तान में इस प्रोजेक्ट के अलावा 80 लाख डॉलर की लागत के प्रोजेक् कारिय जारी इस बार में 157 श्रमिक हैं लापता बचावदन में अब तक 56 श्रफ निकाले बाहर सुरंग में फंसे 12 व्यक्तियों को सुरक्षित बचाया दिल्ली पुलिस के विशेश सेलने 26 जन्वरी को किसानों की ट्रक्टर रैली के दोरान हिंसा भढ़काने के मामले में अभ्यूक्त दीप सिध्धु को किया गिरफतार दिल्ली पुलिस ने सिध्धु की गिरफतारी पर एक लाख रुपए के पुरसकार की की थी घोशना देश में अब तक 62 लाख 69 जार से अधिक लोगों को लगाये गए कोविट के टीके महीं देश में कोविट से स्वस्थ होने की दर हुई 97.25 प्रतिशत फिल्म अभिनेता राजीव कपूर का 58 साल की उमर में मुंबई में हुआ निधन, राम तेरी गंगा मैली फिल्म से की थी अभिनेय की शुरुवात, राज कपूर के सबसे छोटे बेटे और रिशी कपूर के थे छोटे भाई मुरकों के शहर तंजीर में भारी वर्षा के बाद आई बाड में एक कपड़ा फेक्टरी में पानी भरने से कम से कम 28 मज़ूरों की हुई मौत मयमार में सैन ने सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन आज भी जारी, सरकार ने राजे की स्थिर्ता, सार्जनिक सुरक्षा और कानून विवस्था का उलंगन करने वालों पर कानूनी कारवाई की दी है चेतावनी अब खबरे खेल जगत से चन्नेई टेस्ट मैच में इंगलेंड ने भारत को 227 रनों से हराया, चार टेस्ट मैचों की श्रिंकला में एक शूने से लिए बढ़त